Hi, this is Ankit Tiwari और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel motivation for all. Hello friends, RRB Allahabad के झांसी DIVISION और इलाहाबाद DIVISION WAITING स्टूडेंट्स प्लस में जो मेन लिस्ट के स्टूडेंट्स हैं जिनका झांसी DIVISION अलॉट हुआ है उनके लिए बहुत ही IMPORTANT VIDEO है, उनको जानना बहुत ज़रूरी है। स्पेशली जिनका ट्रेनिंग start होने जा रहा है। अभी तो 26 वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको ऑलरेडी इन्फॉर्म कर दिया गया है कि उनको क्या-क्या प्रोसेस करना है और उन्हीं के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन मैं लेके आया हूँ। तो जो बाकी आगे फर्दर आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको ये वीडियो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, उनको बहुत हेल्प मिलेगा इससे। तो सबसे पहले मैं स्टैंड बाई के लिए थोड़ा सा एब्सेंट वगैरह की बात कर लूँ, उसके बाद बताऊंगा कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके आपको फिर जाना है वहाँ पे झांसी में और क्या फर्दर प्रोसेस रहेगा और किस तरह से आपको कंप्लीट करना है, वो सारे बैंक अकाउंट डिटेल्स और जो भी एनपीएस फॉर्म वगैरह है पूरा डिटेल आपको बताऊँगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एब्सेंट की बात कर लें तो 8 तारीख मतलब कल वहाँ पे जो एब्सेंट रहे थे 2 स्टूडेंट 40 में से एब्सेंट रहे इलाहाबाद DIVISION में जो डीवी चल रहा है। और 7 तारीख की बात करें तो 3 स्टूडेंट 7 तारीख को एब्सेंट रहे। टोटल पर डे 40-40 स्टूडेंट्स को बुलाया जा रहा है वहाँ पे। तो ये एब्सेंट का 2 दिन में, एक दिन 3 और दूसरे दिन 2, टोटल 5 स्टूडेंट्स एब्सेंट रहे हैं। तो ये आपका अगर टोटल की बात करें अभी तक कितने स्टूडेंट्स टोटल हो चुके हैं, तो इसमें आप अगर इलाहाबाद का देखेंगे तो 90 स्टूडेंट्स अब तक एब्सेंट हो चुके हैं। और झांसी का जैसा कि फर्स्ट रिमाइंडर ऑलरेडी आ चुका है, अगर झांसी DIVISION की बात करें तो झांसी DIVISION में 38 स्टूडेंट्स, ये आपका जो फर्स्ट पैनल आया था 963 वाला वो, और ये जो अभी आया सेकंड पैनल आपका 360 स्टूडेंट्स का, इन दोनों को मिला के टोटल 407 में से ये 38 स्टूडेंट एब्सेंट रहे हैं। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों पैनल के रिमाइंडर अभी भेजा गया है। इनका फर्स्ट रिमाइंडर आज डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था, उस वो भी मैं बताऊंगा कि आज कितने स्टूडेंट आए वो फर्स्ट रिमाइंडर में। और आगरा में 4 स्टूडेंट एब्सेंट रहे 22 में, ये ऑलरेडी पहले हो चुका है, इनका डीवी सब कुछ कंप्लीट है। टोटल रैंक 27 तक के स्टूडेंट आगरा से ऑलरेडी ट्रेनिंग के लिए 5 तारीख को जा चुके हैं। अब उसमें 3 ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका रैंक ऊपर है बट वो नहीं गए हैं, वो नेक्स्ट शेड्यूल में जाएंगे, उनका आएगा जैसे भी आगे फर्दर अपडेट होगा वो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। तो एक बार झांसी के बारे में भी बोल देना चाहता हूँ, जो आज फर्स्ट रिमाइंडर था तो वहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन आई है उसके अकॉर्डिंग आज एक भी स्टूडेंट नहीं पहुंचा है फर्स्ट रिमाइंडर की तरफ से। आज 16 स्टूडेंट्स का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था वहाँ पे एलपी का, 16 एलपी का, वो नहीं पहुंचे हैं। आज फर्स्ट रिमाइंडर में एक भी स्टूडेंट वहाँ पे प्रेजेंट नहीं हुआ है। बाकी 12 तारीख को उनका सेकंड जो बचे हुए स्टूडेंट्स हैं उनका होना है, तो उस दिन जो भी अपडेट आएगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। तो ये पूरा अभी तक एब्सेंट का पूरा आपका ब्यौरा हो गया, सारा इन्फॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया सारे DIVISION का।
एनसीआर का। अब ज़रा बात करते हैं कि झांसी में जो सबसे जो इम्पोर्टेंट है, जो झांसी में चल रहा है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह वहाँ पे डिमांड किया जा रहा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि शुरुआती तौर पे आपका अटेस्टेशन फॉर्म और यही सब सब फिल कराया गया था, इसके अलावा कुछ ज़्यादा वहाँ पे डिमांड नहीं रखी गई थी और आपका एनपीएस फॉर्म वगैरह या SERVICE BOOK कुछ भी नहीं भरवाया गया था। हालांकि इलाहाबाद में थोड़ा सा प्रोसेस अलग है, इलाहाबाद SERVICE BOOK वगैरह सब भरवा दे रहा है और उसमें सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जा रहा है और सिर्फ वहाँ पे जो आपका इम्यूनिटी बॉन्ड है वही आपको लेकर ट्रेनिंग के टाइम पे जाना होता है इलाहाबाद में। लेकिन झांसी में थोड़ा सा अलग सीन था, यहाँ पे आपको SERVICE BOOK वगैरह कुछ नहीं भरवाया जा रहा था, वो अब भरवाया जा रहा। आप जब वहाँ पे जाएंगे तो सबसे पहले आपको एक S1 नाम का फॉर्म दिया जाएगा। S1 में दो चीज़ें होती है, एक आपको अपना पूरा बैंक डिटेल देना होता है और साथ में दूसरा जो होता है वो आपका एनपीएस फॉर्म होता है। तो एनपीएस फॉर्म भरना होता है। तो ये S1 फॉर्म का आपका 9 पेज का पूरा अच्छा खासा सेट है। इसके 3 सेट आपको बनाने हैं, 9 9 9 के 3 सेट होंगे, उसमें बहुत सारी डिटेल होती है और वहाँ पे काफ़ी मतलब हेल्पफुल है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो आप एक सैम्पल फॉर्म भी मांग सकते हैं कि सर एक दिखा दीजिए, और देख के मैं आसानी से फिल कर लूँगा, तो वो भी आपको मिल सकता है। इसके अलावा अगर वहाँ पर कोई प्रॉब्लम होता है वो लोग अवेलेबल रहेंगे। लगभग समझिए कि दो ढाई घंटे आपको लगेगा ही फॉर्म भरने में, क्योंकि 9-9 पेज आपको भरने हैं और 3 सेट पूरा कंप्लीट करना है, तीनों पे एक एक फ़ोटो भी आपको अपनी चिपकानी है। तो ये सारा होगा आपका पूरा bank detail, PAN card, Aadhaar detail सारा कुछ भर ओर के और एनपीएस फॉर्म जब आप भर देंगे उसके बाद आप जब उसको लेके जाएंगे तो आपको SERVICE BOOK दिया जाएगा। आपको अपना SERVICE BOOK फिल करना है। इलाहाबाद वाले स्टूडेंट्स जानते हैं और मैंने वीडियो में वो SERVICE BOOK दिखा भी रखा है, तो उसमें भी बहुत बेसिक डिटेल होता है, आपका नाम, फादर नेम और डेट ऑफ बर्थ, ये सारी इन्फॉर्मेशन और आपके पांचों फिंगर्स के निशान, अंगूठे अंगूठे का सबका निशान SERVICE BOOK में लगता है। तो वो सारा का सारा इन्फॉर्मेशन आपको भरना है SERVICE BOOK का। उसके लिए भी अगर आप सैंपल वगैरह चाहिए तो आप ले सकते हैं वहाँ से। और ये सारा जब कर लेंगे तो ये सब करने के बाद जो ये अपने पहले वाला जो फॉर्म भरा है 3 सेट का, इसमें आपको आपका 10th का सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों चीज़, पहले मार्कशीट फिर सर्टिफिकेट, फिर 12th का मार्कशीट फिर उसका सर्टिफिकेट, ऐसे ही आपको आपका डिप्लोमा, डिग्री, आईटीआई जो भी आप किए हैं तो उसका मार्कशीट फिर सर्टिफिकेट। इसके बाद आपको आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक का पासबुक इसी सीक्वेंस में आपको लगाना है और ये लगा के और उनको सबमिट करना है। फिर SERVICE BOOK वगैरह का सारा फॉर्मेलिटी जब पूरा हो जाएगा तो आपका पूरा बंडल वो बन के और डीपीओ सर के पास जाएगा, वो अपना उसको वेरीफाई करेंगे पूरा प्रॉपर तरीके से। और वेरीफाई करने के बाद, और हाँ आपको एडवांस में मतलब ये 3 फोटो तो लगी रहे हैं, SERVICE BOOK पे भी फोटो लगेगा, तो आप अच्छा खासा मतलब 10 से 20 फोटो लेके ज़रूर जाना वहाँ पर।
ये फर्दर प्रोसेस के लिए। और मैंने पहले बता दिया तो आगे आने वाली जो ट्रेनिंग मतलब जो झांसी DIVISION के लड़के हैं वो इन सब चीज़ों के लिए तैयार रहें कि उनको किस किस तरह से क्या क्या करना है। बाई चांस उनको पता चलता है फ़ोटो नहीं है, ये नहीं है, तो आप पहले से ही अपना तैयार कर लें। बहुत सारा हो सकता है कि बैंक अकाउंट ना हो तो अपना खुलवा लें, या चाहते हो नया खुलवाना तो सब अपना अभी अपना प्रोसेस कंप्लीट कर लें। आपको पासबुक वगैरह सब लेके जाना और वहाँ पर उसकी कॉपी भी लगानी है। हाँ, एक और IMPORTANT INFORMATION कि आपको एक कैंसिल चेक भी वहाँ पे देना है, तो आप अकाउंट वगैरह खुलवा लेना, अगर आप पासबुक तो मिलेगा ही उसके साथ, अगर चेक वगैरह भी वो अपना करवा लेना ताकि आप कैंसिल चेक दे सकें वहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें जब हो जाएंगी उसके बाद आपको ट्रेनिंग लेटर, तो ट्रेनिंग लेटर जैसा कि 26 तारीख को जो बैच जा रहा था उनको बुलाया गया था कि 22-23 तारीख को आके आप अपना ट्रेनिंग लेटर ले जाना, लेकिन जिन्होंने मेरे को इन्फॉर्मेशन दिया वो बहुत दूर कोलकाता से आए थे, कोलकाता रहते हैं वो, तो उनके लिए तेरह चौदह सौ किलोमीटर का डिस्टेंस हो जाता है। तो उन्होंने आज वहीं पे रिक्वेस्ट किया कि नहीं सर मैं बार बार आ नहीं पाऊंगा, मेरे को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है और ये सेकंड राउंड हो गया है मेरा, मतलब दूसरी बार, पहली बार अटेस्टेशन फॉर्म के लिए गए थे डीवी कराने, अभी SERVICE BOOK के लिए, तो काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा था, तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया तो उनको 2-3 घंटे बिठाया गया और बाद में फाइनली उनको आज ही ट्रेनिंग लेटर प्रोवाइड कर दिया गया है। उनको 26 तारीख को जाना है, उनका ट्रेनिंग लेटर आज दे दिया गया है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस था झांसी DIVISION के लिए। तो जो भी स्टूडेंट्स जिनका 26 को होना है वो 26 से पहले कभी भी जाके अपना ये सारा प्रोसेस करवा सकते हैं। वो थोड़ा जल्दी चले गए थे क्योंकि कोलकाता से हैं, तो क्या-क्या फॉर्मेलिटीज होंगी उनको पूरा मतलब था कि पहले ही कंप्लीट कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जो भी स्टूडेंट्स जो मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए हैं इसमें से अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप कंप्लीट कर लेना। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, आपको S1 फॉर्म भरना होगा जिसमें आपका बैंक डिटेल्स का एक फॉर्म होगा और एक आपका एनपीएस फॉर्म होगा। उसके 3 कॉपी आपको बनाने हैं, 9-9 पेज का पूरा सेट है वो, उसका 3 कॉपी मतलब 27 पेज, उसको भरने में दो ढाई घंटे आपके वेस्ट जाएंगे। आपको पूरा प्रॉपर भरना है। भरने के बाद 10th का मार्कशीट सर्टिफिकेट, ऐसे 12th का मार्कशीट सर्टिफिकेट, फिर डिप्लोमा डिग्री, डिप्लोमा डिग्री और आईटीआई जो भी है आपने उसका मार्कशीट और सर्टिफिकेट, फिर आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासबुक, ये सारा आपको लगा के और सबमिट करना है। उसके बाद SERVICE BOOK भरना है। SERVICE BOOK भरने के बाद आपको आपका ट्रेनिंग लेटर प्रोवाइड किया जाएगा। फोटोज़ वगैरह सभी में लगेंगे और जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सेल्फ अटेस्टेड होंगे। कैंसिल चेक भी देना है एक, तो अभी कुछ अटेस्ट वगैरह कहीं से कराना नहीं है, उसके लिए आप बेफिक्र रहें, बिल्कुल रिलैक्स रहें। बस आपके पास Aadhaar card, PAN card, bank का पासबुक डिटेल वगैरह सारा और एक कैंसिल चेक, ये चार चीज़ें ज़रूरी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे, आज मैंने देखा था ग्रुप में डोमिसाइल की बात चल रही थी कि क्या डोमिसाइल की भी रिक्वायरमेंट है, तो मैं यहाँ पे साफ कर देना चाहता हूँ किसी भी तरह की कोई डोमिसाइल की ज़रूरत नहीं है। आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड वो आपके एड्रेस के लिए इनफ है। तो ये सारा COMPLETE INFORMATION था एबसेंट का और झाँसी DIVISION का पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन किस तरह से फर्दर प्रोसेस हो रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद।